नमस्कार साथियों, Shree Shyam Classes के YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में अपन बात करने वाले हैं बीएसएफ कैनलमैन का जो एग्जाम हुआ था 2023 में, उसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे और भी जो प्रीवियस ईयर में जो एग्जाम हुए हैं उन सभी के दोस्तों कैनलमैन से संबंधित अपन क्वेश्चन देखेंगे। तो कैनलमैन की जितने भी भाई तैयारी कर रहे हैं वो आज अगर पहली बार यूट्यूब चैनल पर जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। चलिएगा दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि बीएसएफ की स्थापना कब हुई थी। तो दोस्तों जो बीएसएफ है, बॉर्डर ऑफ सिक्योरिटी फोर्स होता है, इसकी स्थापना 1965 यानी 1 दिसंबर 1965 को दोस्तों बीएसएफ की स्थापना हुई थी मेरे साथियों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों जो बीएसएफ का मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। कहाँ पर है बीएसएफ का मुख्यालय? न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सीमा सुरक्षा बल किस मंत्रालय के अधीन आता है? कि जो सीमा सुरक्षा बल होता है वो किस मंत्रालय के अधीन आता है? गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय या वित्त मंत्रा-, वित्त मंत्रालय। तो दोस्तों सीमा सुरक्षा बल जो है ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कैनलमैन का मुख्य कार्य क्या होता है? जो बीएसएफ में कैनलमैन होता है उसका मुख्य कार्य क्या होता है? सीमा की निगरानी करना, गार्ड डॉग्स की देखभाल और प्रशिक्षण करना, हथियारों की देखरेख करना या यातायात नियंत्रण करना। तो दोस्तों जो कैनलमैन होता है उसका मुख्य कार्य क्या होता है कि जो गार्ड डॉग्स होते हैं उनकी देखभाल करना और उन्हें एजुकेशन देना या प्रशिक्षण देना। Option number B right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ में डॉग यूनिट का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? कि बीएसएफ में जो डॉग यूनिट होती है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो दोस्तों उसका मुख्य उद्देश्य विस्फोटक और नारकोटिक्स का पता लगाना। जो विस्फोटक पदार्थ होते हैं और जो नारकोटिक्स होते हैं उनका पता लगाने का कार्य किसका होता है? जो डॉग यूनिट होती है बीएसएफ में उसका कार्य होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों को प्रशिक्षित करने में सबसे महत्वपूर्ण गुण कौन सा होता है? कि कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण कौन सा होता है? धैर्य, क्रोध, आक्रामकता या आलस्य। तो दोस्तों जो धैर्य होता है ये कुत्तों को प्रशिक्षण देने के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस नस्ल के कुत्ते बीएसएफ में सबसे अधिक उपयोग में लिए जाते हैं? कि कौन सी नस्ल के कुत्ते होते हैं जो बीएसएफ में सबसे अधिक उपयोग में लिए जाते हैं? तो दोस्तों जो जर्मन शेफर्ड नस्ल के कुत्ते होते हैं ये बीएसएफ में सर्वाधिक काम में लिए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिएगा साथियों, अगला क्वेश्चन आता है आपका बीएसएफ डॉग यूनिट के प्रशिक्षक को क्या कहा जाता है? कि जो बीएसएफ की एक डॉग यूनिट होती है उसका जो प्रशिक्षक होता है अर्थात जो डॉग कुत्तों को शिक्षा देता है उसको क्या कहा जाता है? ट्रेनी, मास्टर, हैंडलर या दोस्तों सिपाही। तो दोस्तों बीएसएफ यूनिट को प्रशिक्षण देने वाला क्या कहलाता है? बीएसएफ के अंदर हैंडलर उसे बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका बीएसएफ कैनलमैन को किस प्रकार के कुत्तों के स्वास्थ्य की देखभाल करनी होती है? कि जो बीएसएफ का कैनलमैन होता है उसको किस प्रकार के डॉग्स की स्वास्थ्य की देखभाल करनी होती है? तो दोस्तों जो सैन्य और कामकाजी कुत्ते होते हैं इस प्रकार के कुत्तों की उसे देखरेख करनी होती है। किसको? बीएसएफ कैनलमैन को। जो सैन्य क्रिया और कामकाजी कुत्ते होते हैं उनकी देखभाल करने का कार्य होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों के प्रशिक्षण के दौरान सबसे महत्वपूर्ण उपकरण क्या होते हैं? जब कुत्ते को एजुकेशन दी जाती है तो उसके दौरान सबसे महत्वपूर्ण उपकरण क्या कौन सा होता है? पट्टा और कॉलर, खिलौने, चॉकलेट या गाड़ी। तो दोस्तों कुत्ते के प्रशिक्षण के दौरान पट्टा और जो कॉलर होता है ये सबसे महत्वपूर्ण अधिक उपयोगी उपकरण होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ डॉग यूनिट के कुत्तों का प्रमुख कार्य क्या होता है? जो बीएसएफ के डॉग यूनिट के कुत्ते होते हैं उनका सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? तो दोस्तों गश्त करना और खोज करना इन कुत्तों का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है। बीएसएफ डॉग यूनिट के कुत्तों का क्या कार्य होगा? गश्त और खोज करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा साथियों, कुत्तों के प्रशिक्षण में किस प्रकार का इनाम दिया जाता है? कि कुत्तों का जो प्रशिक्षण होता है उसमें किस प्रकार का इनाम दिया जाता है? भोजन का, सजा का, खेल का या पानी का? तो दोस्तों जो कुत्तों को प्रशिक्षण के दौरान किस प्रकार का इनाम दिया जाता है? भोजन का दोस्तों उन्हें इनाम दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुत्तों के स्वास्थ्य की जांच कितनी बार करनी चाहिए? मासिक, साप्ताहिक या वार्षिक या दोस्तों दैनिक? तो दोस्तों जो कुत्तों के स्वास्थ्य की जांच होती है वो दैनिक यानी दिन में एक बार जरूर करनी चाहिए, रोजाना उनकी स्वास्थ्य की जांच होती रहनी चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा साथियों, बीएसएफ डॉग यूनिट के कुत्तों को सबसे अधिक किस वातावरण में काम करना पड़ता है? जंगली इलाका, शहरी इलाका, सीमा क्षेत्र या दोस्तों पहाड़ी क्षेत्र। तो दोस्तों बीएसएफ डॉग यूनिट के जो कुत्ते होते हैं उनको सबसे ज्यादा जो सीमा क्षेत्र होते हैं, बॉर्डर क्षेत्र होते हैं, उनके ऊपर सबसे ज्यादा काम करना पड़ता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा साथियों, अगला क्वेश्चन है आपका, बीएसएफ के कुत्तों को किस प्रकार के कार्यों के लिए प्रशिक्षित किया जाता है? यानी जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें किस प्रकार के कार्यों के लिए दोस्तों प्रशिक्षण दिया जाता है? केवल निगरानी के लिए, विस्फोट और नारकोटिक्स का पता लगाने के लिए, सुरक्षा सेवाओं के लिए, कृषि कार्यों के लिए। तो दोस्तों जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें विशेष प्रकार से विस्फोटक और नारकोटिक्स का पता लगाने के लिए दोस्तों शिक्षा दी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए प्रशिक्षित करने के लिए किस गुण की आवश्यकता होती है? कि कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए निम्न में से कौन से गुण की आवश्यकता होती है? अनुशासन की, क्रोध की, डर की या उत्सुकता की। तो दोस्तों कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए अनुशासन की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है, अर्थात जो कुत्ता अनुशासन में रहेगा वही प्रशिक्षित हो सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ में एक प्रशिक्षित कुत्ते की औसत सेवा अवधि कितनी होती है? कि एक जो बीएसएफ में जो कुत्ता होता है वो प्रशिक्षित जो कुत्ता होता है उसकी औसत सेवा की अवधि, ना कि उसके जीवन काल के बारे में बात कर रहे हैं अपन, औसत सेवा यानी वो अपने पूरे जीवन काल में कितने साल तक सेवा दे सकता है बीएसएफ के अंदर, दो से तीन वर्ष, पांच से सात वर्ष, दस से बारह वर्ष या पंद्रह से बीस वर्ष। तो दोस्तों मैनुअली जो कुत्तों का जीवन काल होता है वो तो दस से वर्ष वर्ष दस से बारह वर्ष माना जाता है, लेकिन जो बीएसएफ के अंदर वो सेवा देगा तो दोस्तों लगभग पांच से सात वर्ष के लगभग उसकी प्रशिक्षित कुत्ते की औसत सेवा अवधि मानी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, जब कुत्ता किसी संदिग्ध वस्तु का पता लगाता है तो उसका व्यवहार कैसा होता है? कि जब कोई भी कुत्ता कोई संदिग्ध वस्तु का पता लगा लेता है तो उसका व्यवहार किस प्रकार से चेंज हो जाता है? दोस्तों वो कुत्ता शांत रहता है और संकेत देने का कार्य करने लग जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कुत्तों को किस प्रकार के अपराधों का पता लगाने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है? कि जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें किस प्रकार के अपराधों का पता लगाने के लिए प्रशिक्षण दिया जाता है? तो दोस्तों तस्करी और विस्फोटक पदार्थों का पता लगाने के लिए उन्हें विशेष प्रकार से प्रशिक्षण दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला जो क्वेश्चन आता है आपका, बीएसएफ कैनलमैन को कुत्तों की देखभाल के साथ किस प्रकार की रिपोर्ट तैयार करनी होती है? जो बीएसएफ कैनलमैन होता है उन्हें कुत्तों की देखभाल करने के साथ में किस प्रकार की रिपोर्ट भी तैयार करनी पड़ती है? तो दोस्तों उनके स्वास्थ्य और उनका जो प्रदर्शन होता है इसकी रिपोर्ट भी दोस्तों बीएसएफ कैनलमैन को बनानी पड़ती है। अर्थात बीएसएफ में अगर आप कैनलमैन की पोस्ट ज्वाइन करते हैं तो उसमें आपको कुत्तों की देखभाल करने के साथ साथ में किस प्रकार के रिपोर्ट और रिकॉर्ड भी रखने पड़ेंगे। एक तो उनके स्वास्थ्य से संबंधित और उन, एक उनका प्रदर्शन किस प्रकार का रहता है, इन सभी का रिकॉर्ड आपको रखना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा साथियों। अगला क्वेश्चन है, बीएसएफ में कुत्तों को किस तरह के चिकित्सा सहायता की आवश्यकता होती है? कि बीएसएफ में जो कुत्ते होते हैं उन्हें किस तरह के चिकित्सा की सहायता की आवश्यकता होती है? सामान्य दवाइयों, पशु चिकित्सा की देखरेख में विशेष चिकित्सा, घरेलू उपचार या दोस्तों इंसानों की दवाएं। दोस्तों पशु चिकित्सक की देखरेख में विशेष चिकित्सा की आवश्यकता होती है कौन से कुत्तों को? जो बीएसएफ में होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों के लिए सबसे उपयुक्त आहार कौन सा होता है? मांस और हड्डियां, केवल चावल, केवल दूध या ऑप्शन नंबर डी संतुलित आहार जिसमें प्रोटीन, विटामिन और खनिज होते हैं। तो दोस्तों जो कुत्ते होते हैं उन्हें बैलेंस फूड की आवश्यकता होती है जिसमें प्रोटीन भी हो, विटामिन भी हो और मिनरल्स भी हो, यानी खनिज भी हो। तो option number D right answer हो जाएगा कि कुत्तों को संतुलित आहार जिसमें प्रोटीन, विटामिन और खनिज तीनों ठीक मात्रा में उपस्थित होते हों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों की देखभाल के लिए कौन सा टीकाकरण आवश्यक होता है? रेबीज का, टेटनस का, मलेरिया का, टीबी का। तो दोस्तों कुत्तों की देखभाल करने के लिए जो सबसे अधिक टीकाकरण आवश्यकता होता है, वैक्सीनेशन होता है, ये रेबीज का होता है। ठीक है, यानी अपन बोल सकते हैं कुत्तों में सबसे अधिक आवश्यक टीकाकरण कौन से डिजीज का होता है? रेबीज डिजीज का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ के कुत्तों की पहचान के लिए क्या आवश्यक होता है? टैग और कॉलर, माइक्रोचिप, केवल नाम और या केवल रंग। तो दोस्तों बीएसएफ के कुत्तों की पहचान करने के लिए उनके अंदर एक माइक्रोचिप लगा दी जाती है जिससे हर कुत्ते को अलग-अलग पहचाना जा सके। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक कैनलमैन का क्या कार्य होता है? जो कैनलमैन होता है उसका बीएसएफ में क्या कार्य होता है? कि कुत्तों की देखभाल और स्वच्छता का ध्यान रखना ही बीएसएफ कैनलमैन का कार्य होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस प्रकार के कुत्तों का उपयोग बीएसएफ डॉग स्क्वाड में सबसे अधिक होता है? कि कौन से कुत्ते होते हैं जिनका उपयोग बीएसएफ में डॉग स्क्वाड के रूप में किया जाता है? ट्रैकर कुत्ते, स्नीफर कुत्ते, रेस्क्यू कुत्ते या सभी प्रकार के कुत्ते। तो दोस्तों डॉग स्क्वाड के रूप में बीएसएफ में कौन से कुत्ते काम में लिए जाते हैं? जो स्नीफर कुत्ते होते हैं इनका उपयोग सबसे ज्यादा किया जाता है।
अगला क्वेश्चन जो आपका है, बीएसएफ कुत्तों को कितनी बार प्रशिक्षण दिया जाता है? कि दोस्तों जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें कितनी बार प्रशिक्षण दिया जाता है यानी एजुकेशन दिया जा सकता है? केवल भर्ती के समय, नियमित अंतराल पर, केवल आवश्यकता पड़ने पर या दोस्तों साल में एक बार। तो दोस्तों जो कुत्ते होते हैं उन्हें कितनी बार प्रशिक्षण दिया जाता है? नियमित अंतराल के बाद में दोस्तों लगातार उन्हें एजुकेशन देने की आवश्यकता होती है, अर्थात प्रशिक्षण देने की आवश्यकता होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों की दिनचर्या में सबसे महत्वपूर्ण गतिविधि क्या होती है? भोजन, प्रशिक्षण, आराम या दोस्तों खेल। तो दोस्तों उनकी दैनिक दिनचर्या में सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? उनका प्रशिक्षण करना या उनको एजुकेशन देना ही दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण उनकी दिनचर्या में गतिविधि होती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ में उपयोग किए जाने वाले कुत्तों को किस प्रकार की समस्याओं से बचाने की आवश्यकता होती है? जो बीएसएफ में उपयोग किए जाने वाले कुत्ते होते हैं उन्हें किस प्रकार की समस्याओं से बचाने के लिए आवश्यकता होती है? कुपोषण से, थकान से, मानसिक तनाव से या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इन सभी से उन्हें बचाया जा सकता है, जाने की आवश्यकता होती है कि उसको कुपोषण का शिकार भी नहीं हो, थकान भी उसमें नहीं हो और मानसिक तनाव भी नहीं हो, अर्थात आप बोल सकते हैं उपरोक्त सभी इन तीनों की आवश्यकता होती है, उन इन तीनों से बचाना चाहिए कुत्ते को। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ में कुत्तों को मुख्य रूप से किस प्रकार के कार्यों के लिए प्रशिक्षित किया जाता है? प्रशिक्षित किया जाता है गार्ड ड्यूटी के लिए, ड्रग्स और विस्फोटों का पता लगाने के लिए, खोज और बचाव के लिए, युद्ध क्षेत्र में मुकाबला करने के लिए। तो दोस्तों बीएसएफ में जो कुत्ते होते हैं उन्हें मुख्य रूप से ड्रग्स और विस्फोटकों का पता लगाने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, यानी उन्हें एजुकेशन दी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस उपकरण का उपयोग बीएसएफ के कुत्तों की निगरानी के लिए किया जाता है? तो दोस्तों जो जीपीएस डिवाइस होती है इसका उपयोग करके दोस्तों बीएसएफ कुत्तों की निगरानी के लिए किया जाता है। कौन से उपकरण का? जीपीएस डिवाइस का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब बीएसएफ कुत्ते गंध का पता लगाते हैं तो उनकी प्रतिक्रिया क्या होती है? जब बीएसएफ में कुत्ते किसी भी प्रकार की गंध का पता लगा लेते हैं तो दोस्तों वो एक स्थान पर रुक जाते हैं और संकेत देते हैं कि यहाँ पर कुछ ना कुछ संकेत आपको मिल जाएंगे या कुछ ना कुछ वहां पर आपको सबूत मिल जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक प्रशिक्षित कुत्ते की सेवा के बाद क्या होता है? कि एक जो प्रशिक्षित कुत्ता होता है उसकी सेवा के बाद में उसका क्या होता है? उसे काम से रिटायर किया जाता है, उसे बेच दिया जाता है, उसे मरने के बाद दफनाया जाता है या उसे फिर से प्रशिक्षित किया जाता है। तो दोस्तों जब एक प्रशिक्षित कुत्ते की सेवा समाप्त हो जाती है तो दोस्तों उसे रिटायर कर दिया जाता है उसके काम से। Option number first right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ में कुत्तों की औसत उम्र कितनी होती है? दोस्तों औसत उम्र की बात की जाए तो वो 10 से 12 साल की होती है। अगर उनकी सेवा कार्य की बात की जाए कि वो अपना कितने साल तक सेवा करेगा तो वो 5 से 7 साल आप बोल सकते हैं। औसत उम्र की बात करें तो 10 से 12 साल, सेवा कार्य की बात के करें तो 5 से 7 साल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कुत्तों को किस प्रकार की जलवायु में काम करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है? कि जो बीएसएफ वाले कुत्ते होते हैं उन्हें किस प्रकार की जलवायु में काम करने के लिए दोस्तों प्रशिक्षण दिया जाता है? ठंडी जलवायु, गर्म जलवायु, उष्णकटिबंधीय जलवायु या दोस्तों सभी प्रकार की जलवायु। तो दोस्तों जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें सभी प्रकार की जलवायु में काम करने के लिए दोस्तों ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ डॉग यूनिट में, बीएसएफ की जो डॉग यूनिट होती है उनमें कुत्तों को कितने महीने की उम्र में प्रशिक्षण देना शुरू कर देना चाहिए? यानी जो बीएसएफ डॉग यूनिट के कुत्ते होते हैं उन्हें कितनी महीने की उम्र में प्रशिक्षण देना शुरू कर देना चाहिए? 1 से 2 महीने, 6 से 8 महीने, 3 से 4 महीने, 9 से 12 महीने। तो दोस्तों जो 3 से 4 महीने का पब पब्बी होता है उसे आप बीएसएफ के लिए प्रशिक्षण देना शुरू कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ के कुत्तों को किस प्रकार की सिग्नलिंग तकनीक का उपयोग करके निर्देश दिया जाता है? कि जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें किस प्रकार की जो सिग्नलिंग देने की तकनीक होती है उसका उपयोग करके निर्देश दिया जाता है? हाथ के संकेत से, वॉइस कमांड से, सीटी से या दोस्तों उपरोक्त सभी। तो दोस्तों उन्हें हाथ के संकेत से भी अपन सिग्नल दे सकते हैं, वॉइस कमांड से भी दे सकते हैं, सीटी से भी दे सकते हैं, अर्थात उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बीएसएफ कुत्तों को किस प्रकार के प्रशिक्षक की आवश्यकता होती है? कि जो बीएसएफ कुत्तों को शिक्षा देने वाला होता है वो किस प्रकार की उन्हें एजुकेटर की आवश्यकता होती है, ट्रेनर की आवश्यकता होती है। अर्थात बोल सकते हैं बीएसएफ कुत्तों को किस प्रकार के ट्रेनर की आवश्यकता होती है, अर्थात वो अनुभवी होना चाहिए और दोस्तों धैर्य को धारण करने वाला व्यक्ति होना चाहिए, अनुभवी और धैर्यवान ट्रेनर की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक बीएसएफ कुत्ता दिन में कितनी बार भोजन करता है? दोस्तों एक बीएसएफ का जो कुत्ता होता है दिन में लगभग 2 से 3 बार दोस्तों वो भोजन करता है।
अगला क्वेश्चन है साथियों, कुत्तों को प्रशिक्षण देते समय किन कारकों पर ध्यान दिया जाना चाहिए? उनकी ताकत के ऊपर, उनकी मानसिक स्थिति के ऊपर, उनकी गति के ऊपर या दोस्तों डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जब कुत्ते को प्रशिक्षण दिया जाता है तो हमें उनकी ताकत के ऊपर भी ध्यान रखना चाहिए, उनकी मानसिक स्थिति क्या है इसका भी आपको ध्यान में रखना चाहिए और उनकी सीखने की क्या गति होती है, इन सभी बातों का आपको दोस्तों ध्यान में रखना चाहिए, अर्थात उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बीएसएफ कुत्तों की देखभाल और स्वास्थ्य की जांच कौन करता है? सिविल डॉक्टर, पशु चिकित्सक, कुत्ता हैंडलर या कोई विशेष जांच नहीं होती। तो दोस्तों जो पशु चिकित्सक होता है, वेटनरियन होता है, ये बीएसएफ कुत्तों की देखभाल और स्वास्थ्य की जांच करने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए कितने घंटे का नियमित प्रशिक्षण दिया जाता है? दोस्तों जो कुत्ते होते हैं उन्हें प्रशिक्षित करने के लिए कितने घंटे का ट्रेनिंग दी जाती है? एक घंटे की, छः, चार से छह घंटे की, आठ से दस घंटे की या दो से तीन घंटे की। तो दोस्तों एक दिन में उसे कम से कम दो से तीन घंटों की दोस्तों ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बीएसएफ कुत्तों की देखभाल के लिए किस प्रकार के भोजन की सलाह दी जाती है? जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उनकी देखभाल करने के लिए किस प्रकार के भोजन की दोस्तों सलाह दी जाती है? तो दोस्तों जो बैलेंस फूड होगा, संतुलित भोजन जिसमें प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट भी शामिल होते हैं, इस प्रकार की दोस्तों कुत्तों को भोजन देने की सलाह दी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कुत्तों को सबसे अधिक किस समस्या का सामना करना पड़ता है? भोजन की कमी का, गर्मी में थकावट का, ठंड से सर्दी का या मानसिक तनाव का। तो दोस्तों जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं उन्हें सबसे अधिक जो गर्मी होती है, जो गर्मी के दौरान जो थकावट आ जाती है, इस समस्या का उन्हें सबसे अधिक सामना करना पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीएसएफ में कुत्तों के प्रशिक्षण के लिए किस तकनीक का सबसे अधिक उपयोग होता है? यानी कि जो बीएसएफ में डॉग होते हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए किस तकनीक का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट होता है, इस तकनीक का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है जब कुत्तों को ट्रेनिंग दी जाती है तब। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कुत्तों को किस प्रकार की गंध का पता लगाने के लिए ट्रेनिंग किया जाता है, ट्रेंड किया जाता है? तो दोस्तों विस्फोटक पदार्थों की ट्रेन गंध सूंघने के लिए, मादक पदार्थों की यानी ड्रग्स को पता लगाने के लिए और संदिग्ध व्यक्तियों का पता लगाने के लिए, अर्थात उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। इन तीनों ही स्थितियों के लिए उसे ट्रेंड किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीएसएफ कुत्तों को काम के बाद कैसे आराम दिया जाता है? उन्हें दौड़ाया जाता है, उन्हें आरामदायक स्थान पर रखा जाता है, उन्हें सख्त अनुशासन में रखा जाता है या उन्हें काम जारी कर रखने के लिए प्रेरित किया जाता है। दोस्तों जब कुत्तों का काम हो जाता है, बीएसएफ में कुत्तों का काम हो जाता है, तो उनके बाद में उन्हें किस प्रकार से आराम दिया जाता है, अर्थात उन्हें आरामदायक स्थान पर रखा जाता है या छोड़ दिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीएसएफ कुत्तों की सेवानिवृत्ति के बाद में क्या होता है? कि जो कुत्ते अपनी सेवा से निवृत्त हो जाते हैं, सेवानिवृत्ति हो जाती है, तो उसके बाद में उन कुत्तों का क्या किया जाता है? तो दोस्तों उन कुत्तों को दोस्तों जो सिविलियन परिवार होते हैं उनको गोद दे दिया जाता है, अर्थात जो बीएसएफ के कुत्ते होते हैं अपनी सेवानिवृत्ति के बाद में उन्हें सिविलियन जो परिवार होते हैं उन्हें गोद दे दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्तों की नस्लें कैसे चुनी जाती हैं? जो डॉग्स की ब्रीड्स होती हैं उन्हें किस प्रकार से अपन चुन सकते हैं? तो दोस्तों उनकी बुद्धिमानी और प्रशिक्षण की क्षमता के आधार पर दोस्तों कुत्तों की नस्लों का चुनाव किया जाता है, सिलेक्शन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा साथियों, अगला क्वेश्चन है बीएसएफ में डॉग हैंडलर के कर्तव्य क्या होते हैं? जो बीएसएफ में डॉग हैंडलर होते हैं उनका क्या कार्य होता है? तो दोस्तों कुत्ते को प्रशिक्षण देना, कुत्ते की दिनचर्या की देखभाल करना, कुत्ते के स्वास्थ्य की निगरानी करना, ये तीनों कार्य डॉग हैंडलर के होते हैं, अर्थात राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आगे की जो अपनी क्लास होगी उसमें थोड़ा क्वेश्चनों का और लेवल हार्ड होगा। तो दोस्तों इसी तरीके के क्वेश्चंस देखने के लिए कंटिन्यू बने रहें Shree Shyam Classes के साथ में, अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से हमारे साथ में बनाए रखें। हम आशा करते हैं कंटिन्यू आपके लिए आगे भी इसी तरीके से हम क्लासेज लेकर के आते रहेंगे। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।